क्वेश्चन है question number 121, nuclear family refers to, एकल परिवार से तात्पर्य है। तो ध्यान रखिएगा, बेसिकली दो तरह के परिवार होते हैं, एक होता है संयुक्त परिवार और दूसरा होता है एकल परिवार। संयुक्त यानी कि जॉइंट फैमिली, आप सभी जानते हैं जॉइंट फैमिली में दादा दादी, चाचा चाची ये सभी आते हैं, लेकिन जो न्यूक्लियर फैमिली होती है, जो एकल परिवार होता है, उसमें केवल माता पिता और उनके बच्चे होते हैं। तो यहाँ पे यही क्वेश्चन किया गया है कि एकल परिवार से तात्पर्य है, यानी कि न्यूक्लियर फैमिली रिफर्स टू। पहला ऑप्शन दिया था वर्ष 1950 के बाद बना परिवार, सेकंड ऑप्शन दिया था परिवार जिसमें माता पिता एवं उनके बच्चे, तीसरा ऑप्शन दिया था संपूर्ण परिवार जिसमें बच्चे, उनके माता पिता एवं दादा दादी। देखिए ध्यान रखिएगा, जिस परिवार में दादा दादी इन्वॉल्व हैं वो हमेशा जॉइंट फैमिली होगी, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन सी नहीं होगा, यानी कि ये तो ये तो, अ, एकल परिवार नहीं है, ये बल्कि संयुक्त परिवार है, जॉइंट फैमिली है। एकल परिवार हो जाएगा ऑप्शन बी, जिसमें माता पिता और उनके बच्चे आएँगे, केवल पति पत्नी नहीं, उनके बच्चे भी होंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option B. Question number 122 है, tobacco addiction is due to, यानी कि तंबाकू की आदत किससे होती है। पहला ऑप्शन दिया था कोकीन से, दूसरा ऑप्शन दिया था कैफीन से। तो ध्यान रखिएगा, आपने ये देखा भी होगा जो कैफीन होती है वो कॉफ़ी में, टी में, इन सब में पाई जाती है। कोकीन एक तरह की ड्रग है, ठीक है। सी ऑप्शन दिया था निकोटीन, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा निकोटीन। निको तंबाकू का एक तरह का पौधा होता है निकोटीन, जिनकी पत्तियों को सुखाकर तंबाकू तैयार की जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option C. Question number 123 है, what are the minimum ages for marriage of boys and girls in India. यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं कि भारत में लड़के और लड़कियों की विवाह, विवाह की आयु कितनी होती है, न्यूनतम आयु क्या है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे बॉय लिखा है, उसके बाद गर्ल लिखा है। तो बॉय की होती है 21 इयर्स और गर्ल्स की होती है 18 इयर्स। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। आप लोग ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सबसे पहले बॉय है, इसलिए यहाँ पे 21 इयर्स वाला आप ऑप्शन चूज करेंगे। हालाँकि दूसरा, दूसरा जो ऑप्शन दिया है उसमें भी 18 इयर्स और 21 इयर्स ही लिखा हुआ है। तो देखिए ध्यान रखिएगा, सबसे पहले बॉयज़ है तो बॉयज़ के 21 इयर्स है और गर्ल्स की 18 इयर्स, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। क्वेश्चन नंबर 124 है, main occupation of people of Rajasthan is. Rajasthan के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या है? तो मुख्य व्यवसाय राजस्थान के लोगों का है कृषि, एग्रीकल्चर, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा option D.
अगला क्वेश्चन है question number 125, which of the following places of Rajasthan does not have sugar factory, यानी कि राजस्थान के किस स्थान पर शक्कर बनाने का कारखाना नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन दिया था केशव राय पाटन, दूसरा ऑप्शन दिया था निम्बाहेड़ा, तीसरा ऑप्शन दिया था उदयपुर और चौथा ऑप्शन दिया था भोपाल सागर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Nimbahera. Question number 126 है, इन केस ऑफ फ्रॉड और unfair business behaviour we should lodge a complaint at. कह रहे हैं कि जब व्यवहार, व्यापार में कुछ अनुचित होने लगे या फिर फ्रॉड होने लगे तो हमें किससे कंप्लेंट करनी चाहिए, हमें शिकायत कहाँ करनी चाहिए। पहला ऑप्शन दिया था कंज्यूमर प्रोटेक्शन फोरम यानी कि उपभोक्ता संरक्षण मंच को, सेकंड ऑप्शन दिया है डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स, या फिर सी ऑप्शन दिया है तहसील, या फिर डी ऑप्शन दिया है ग्राम पंचायत। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, हमें शिकायत कंज्यूमर प्रोटेक्शन फोरम को करनी चाहिए, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 127, how many members of Rajya Sabha are nominated by the president. राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत होते हैं? तो यहाँ पे सिंपल आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, 12 होते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा 12। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 128, जिला उद्योग केंद्र किस योजना के तहत शहरी एवं ग्रामीण युवकों को रोजगार मुहैया करता है? पहला ऑप्शन है प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, दूसरा ऑप्शन है प्रधानमंत्री रोजगार योजना, तीसरा ऑप्शन है जवाहर ग्राम समृद्धि योजना, या फिर डी ऑप्शन है स्वर्ण जयंती ग्राम स्व रोजगार योजना। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि प्रधानमंत्री रोजगार योजना के तहत शहरी एवं ग्रामीण युवकों को रोजगार मुहैया करता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option B. Question number 129 है जो जनरल नॉलेज से आया है question, which country has the maximum number of tubewells in the world, यानी कि दुनिया में अधिकतम ट्यूबवेल किस देश में है? पहला ऑप्शन है अमेरिका में, दूसरा ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया में, तीसरा ऑप्शन है चीन में, या फिर डी ऑप्शन है इंडिया में। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, इंडिया में अधिकतम ट्यूबवेल हैं। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 130, the Gangaur, the Gangaur festival is celebrated on, यानी कि गंगौर का त्यौहार मनाया जाता है। पहला ऑप्शन है चैत्र शुक्ल तीज को, जो कि करेक्ट है, चैत्र शुक्ल तीज को गंगौर का त्यौहार मनाया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 131, city of lakes in Rajasthan is, यानी कि झीलों की नगरी किसे कहते हैं राजस्थान में? पहला ऑप्शन है जयपुर को, या फिर दूसरा ऑप्शन है जोधपुर को, तीसरा ऑप्शन है उदयपुर को, या फिर डी ऑप्शन है अजमेर को। तो ध्यान रखिएगा उदयपुर को कहते हैं झीलों की नगरी। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी उदयपुर।
अगला क्वेश्चन है question number 132, who built the Vijay Stambh? Vijay Stambh किसने बनवाया? पहला ऑप्शन दिया था महाराणा कुंभा ने, सेकंड ऑप्शन है महाराणा सांगा ने, सी ऑप्शन है महाराणा प्रताप ने, या फिर डी ऑप्शन है महाराजा जय सिंह ने। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1, महाराणा कुंभा ने विजय स्तंभ बनवाया। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 133, following traffic sign indicates. इस तरह का जो साइन है ये किसकी तरफ, किसको इंडिकेट करता है? ठीक है, ये जो ट्रैफिक साइन है, तो पहला ऑप्शन दिया था मेजर रोड, सी ऑप्शन दिया था रेलवे क्रॉसिंग, डी ऑप्शन दिया है नैरो ब्रिज। तो इस तरह का जो साइन है वो नैरो ब्रिज को इंडिकेट करता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option D, narrow bridge. Next question है question number 134, full form of ATM is. आप सभी एटीएम का इस्तेमाल करते होंगे, तो यहाँ पे एटीएम का फुल फॉर्म पूछा है। सबसे पहला ऑप्शन दिया है automated teller machine, option B है all time money, C option है ऑटोमेटेड ट्रांसफर मशीन और डी ऑप्शन है ऑडिट टेलर मशीन। तो ध्यान रखिएगा एटीएम का फुल फॉर्म होता है automated, T for teller and M for machine. तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन 1। क्वेश्चन नंबर 135 है message sent by computer is known as. Computer के माध्यम से भेजे जाने वाले संदेश को क्या कहते हैं? क्या उसे एसएमएस कहते हैं या फैक्स कहते हैं, टेलीग्राम कहते हैं या ईमेल कहते हैं? तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ईमेल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136, बायो से है ये, carrier of dengue diseases, dengue रोग का वाहक क्या है? पहला ऑप्शन है एडीज मॉस्किटो, दूसरा ऑप्शन है क्यूलेक्स मॉस्किटो, तीसरा ऑप्शन है हाउस फ्लाई यानी कि जो घरेलू मक्खियां होती हैं, और डी ऑप्शन है एनोफिलीज मॉस्किटो। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे डेंगू का पूछा है तो डेंगू का होता है एडीज मॉस्किटो। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगर यहाँ पे मलेरिया का पूछते तब यहाँ पे हो जाता option D, female anopheles mosquito malaria का होता है, लेकिन यहाँ पे पूछा है डेंगू का, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 एडीज मॉस्किटो। अगला क्वेश्चन है question number 137, the biochemical laboratory of human body is. मनुष्य के शरीर की जैव रासायनिक प्रयोगशाला किसे कहते हैं? क्या स्टमक को या इंटेस्टाइन को या लीवर को या किडनी को? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा लीवर को। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी। और ध्यान रखिएगा जो लीवर है वो लार्जेस्ट ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी की। अगर क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा जाए तब भी आंसर लीवर ही होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हुआ लीवर।
अगला क्वेश्चन है question number 138 aim of pulse polio programme is, यानी कि पल्स पोलियो कार्यक्रम जो प्रोग्राम है उसका उद्देश्य क्या है, उसका एम क्या है। पहला ऑप्शन है पोलियो का उपचार करना, सेकंड ऑप्शन है पोलियो से उत्पन्न लकवा को रोकना, सी ऑप्शन है पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना, या फिर डी ऑप्शन है इनमें से सभी। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा पोलियो का संपूर्ण उन्मूलन करना, ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 139 Kashmiri gown is known as, Kashmiri चोंगा कहलाता है। कश्मीर में जो लोग होते हैं वो ढीले ढीले, आपने देखा होगा वहाँ के महिला और पुरुष दोनों ही ढीले ढीले कुर्ते पहनते हैं, उसे क्या कहते हैं, उसे फिरन बोलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन फिरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 140 habitat of dog fish. Dog fish का आवास यानी कि स्थान कहाँ है, कहाँ रहते हैं। तो देखिए डॉग फिश ये फिश होती है जिसका जो मुंह होता है यानी कि जो फेस होता है वो डॉग की तरह होता है और पीछे का हिस्सा पूरा फिश की तरह होता है, जिसे डॉग फिश कहते हैं। तो इसका हैबिटेट पूछ रहे हैं, पहला ऑप्शन दिया है लीवर, दूसरा ऑप्शन है पाउंड, तीसरा ऑप्शन है लेक और डी ऑप्शन है सी समुद्र। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, समुद्र ही हैबिटेट होता है डॉग फिश का, यानी कि कुत्ता मछली का आवास समुद्र है, option D. Question number 141 है full form of CNG is. CNG का फुल फॉर्म क्या होता है? पहला ऑप्शन है common national gas, B option है compressed natural gas, C option है कॉमन नेचुरल गैस, या फिर डी ऑप्शन है सर्टिफाइड नेचुरल गैस। सीएनजी का फुल फॉर्म होता है compressed natural gas, option B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 142 wild life week is celebrated on, यानी कि वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। पहला ऑप्शन दिया है एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक, दूसरा ऑप्शन है पंद्रह अक्टूबर से इक्कीस अक्टूबर तक, सी ऑप्शन है एक जून से सात जून तक, डी ऑप्शन है पंद्रह जून से इक्कीस जून तक। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन, एक अक्टूबर से सात अक्टूबर तक वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। क्वेश्चन है question number 143। Question number 143 है स्टेट ट्री, स्टेट बर्ड और स्टेट एनिमल आपको बताना है राजस्थान स्टेट का। राजस्थान राज्य के राज्य वृक्ष, राज्य पक्षी और राज्य जंतु। जितने भी लोग रीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो राजस्थान से रिलेटेड ये सभी जानकारी जानकर जाएं, यानी कि पढ़कर जाएं कि वहाँ पे मुख्य, जैसे कि क्वेश्चन आया था कि मुख्य व्यवसाय क्या है राजस्थान लोगों का, तो ये सभी चीज़ें पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि राज्य वृक्ष और राज्य पक्षी और राज्य जंतु क्या है राजस्थान राज्य के। तो खेजड़नी, ये आप सीटेट में भी पढ़ चुके हैं खेजड़नी पेड़ के बारे में। तो यहाँ पे खेजड़नी पेड़ बिल्कुल सही है, राज्य वृक्ष है ये। तो यहाँ पे दो ही ऑप्शन में ये दिया हुआ है, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी। ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में आम दिया है, बबूल दिया है, जो कि एकदम ही रॉन्ग है। तो यहाँ पे या तो ऑप्शन ए करेक्ट होगा या ऑप्शन बी करेक्ट होगा। तो देखिए राज्य पक्षी मोर नहीं होता है बल्कि गोडावन है, ठीक है। राज्य पक्षी गोडावन है और राज्य जंतु चिंकारा है। जो गोडावन है वो पाकिस्तान और राजस्थान में पाया जाता है और ये सबसे भारी वजन होता है इसका, उड़ने वाले जो पक्षी होते हैं उनमें सबसे भारी वजन गोडावन का ही होता है। ये दिखने में भी शुतुरमुर्ग की तरह होता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है question number 144, in which state of matter. आप सभी ने स्टेट ऑफ मैटर पढ़ा होगा, ठीक है, यानी कि पदार्थ की अवस्था जिसमें ठोस, गैस और लिक्विड, यानी कि ठोस, गैस और द्रव, ये तीन स्टेट होती हैं। यहाँ पे पूछ रहे हैं कि किस स्टेट में सबसे कम मॉलिक्यूल यानी कि मिनिमम दूरी पर मॉलिक्यूल होते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि ये है सॉलिड, ये है लिक्विड और ये है गैस। जो सॉलिड होता है उसमें जो मॉलिक्यूल होते हैं वो बिल्कुल मिले मिले यानी कि बहुत ही कम डिस्टेंस की दूरी पर रखे होते हैं, एकदम जकड़े हुए होते हैं, जिससे वो सॉलिड स्टेट बन जाता है। और लिक्विड स्टेट में क्या होता है, मॉलिक्यूल थोड़े दूर दूर पे होते हैं, ठीक है, और गैसेस स्टेट में बहुत दूर पे होते हैं मॉलिक्यूल। यहाँ पे पूछ रहे थे कि in which state of matter the distance between the molecules in is minimum, यानी कि सबसे कम किसमें होगी, किस स्टेट में जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो सबसे कम दूरी पर होंगे। तो सॉलिड में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बिल्कुल यानी कि मिले मिले होते हैं, इसीलिए वो सॉलिड हो जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है question number 145, which state is known as tiger state. कौन से स्टेट को टाइगर स्टेट के नाम से जाना जाता है? पहला ऑप्शन है राजस्थान, दूसरा ऑप्शन है वेस्ट बंगाल, सी ऑप्शन है गुजरात और डी ऑप्शन है मध्य प्रदेश। तो ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश को, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 146, which of the following has maximum speed. यहाँ पे पूछ रहे हैं कि किसका वेग अधिकतम है। पहला ऑप्शन है एयर, दूसरा ऑप्शन है वाटर करंट, सी ऑप्शन है साउंड और डी ऑप्शन है लाइट। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा लाइट, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 147, which energy is converted into electric energy by a solar cell. Solar cell के द्वारा इलेक्ट्रिसिटी इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है कौन सी एनर्जी? पहला ऑप्शन है केमिकल एनर्जी, दूसरा ऑप्शन है न्यूक्लियर एनर्जी, सी ऑप्शन दिया है सोलर एनर्जी और डी ऑप्शन दिया है मैग्नेटिक एनर्जी। तो ध्यान रखिएगा जो धूप होती है, जो सूरज की रोशनी, जो किरणों से जो एनर्जी होती है वो ही इलेक्ट्रिसिटी में बदल जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन है question number 148, maximum amount of gas found in air is, यानी कि हमारे एटमॉस्फेयर में सबसे ज़्यादा मात्रा किस गैस की होती है। पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन, सी ऑप्शन है हाइड्रोजन, बी ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड और डी ऑप्शन है नाइट्रोजन। ध्यान रखिएगा 78% नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारे वायुमंडल में। 21% ऑक्सीजन होता है और 1% अन्य गैसेस होता है, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की जो मात्रा होती है वो होती है 0.03% और ऑर्गन कितना होता है, जो ऑर्गन गैस होती है वो 0.93% होती है। इस बात को ध्यान रखिएगा। यहाँ पे पूछा जा रहा है मैक्सिमम अमाउंट, तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन होता है 78%, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 149, renewable source of energy is. यहाँ पे कह रहे हैं ऐसे सोर्स जो आगे चल कर के ख़त्म ना हो, रिन्यूएबल सोर्स पूछ रहे हैं। ठीक है, देखिए जो कोयला होता है वो ज़्यादा यूज़ करने पे आगे नहीं मिलने वाला है, कोयला ख़त्म हो जाएगा, पेट्रोलियम भी ख़त्म हो जाएगा, ठीक है, यूरेनियम भी, लेकिन प्लांट्स जो है वो रिन्यूएबल सोर्स है। कोयला, पेट्रोलियम ये कैसे हैं, ये नॉन रिन्यूएबल हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है रिन्यूएबल सोर्स, तो renewable source of energy plant हो जाएगा यहाँ पे आंसर ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150, लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है ozone layer is found in, ozone layer कहाँ पाई जाती है? पहला ऑप्शन है थर्मोस्फीयर, दूसरा ऑप्शन है स्ट्रेटोस्फीयर जिसे समताप मंडल भी कहते हैं, सी ऑप्शन है ट्रोपोस्फीयर या डी ऑप्शन है मेसोस्फीयर यानी कि मध्य मंडल। तो ध्यान रखिएगा जो ओजोन लेयर है वो स्ट्रेटोस्फीयर में यानी कि समताप मंडल में पाई जाती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है question number 121, main aim of evaluation is, मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य है। पहला ऑप्शन दिया है टू मेंटेन डिसिप्लिन, अनुशासन बनाए रखना, मेंटेन रखना डिसिप्लिन। सेकंड ऑप्शन है टू कंडक्ट एग्जामिनेशन ओनली, केवल परीक्षा करवाना। या फिर तीसरा ऑप्शन है to set question paper only, केवल क्वेश्चन पेपर को बनवाना। या फिर डी ऑप्शन है to know learners performance and bring improvement, यानी कि ये जानना कि बच्चों ने कितना कुछ सीखा है और कहाँ पे सुधार की ज़रूरत है, यही सब जानने के लिए ही एवोल्यूशन यानी कि मूल्यांकन किया जाता है और यही मेन उद्देश्य होता है मूल्यांकन का। इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option option D, to know learners performance and bring improvement, यानी कि क्या बच्चे की परफॉर्मेंस जानना कि किस तरह का बच्चा परफॉर्म कर रहा है, कितना उसने सीखा है, कहाँ तक कि क्या क्या हुआ है, किस लेवल तक बच्चे के ज्ञान को बढ़ाया गया है, यही सब जानने के लिए कहाँ पे ज़रूर सुधार की ज़रूरत है, इन्हीं सबको जानने के लिए मूल्यांकन किया जाता है और यही इसका मुख्य उद्देश्य होता है। तो करेक्ट आंसर हुआ यहाँ पे ऑप्शन 4।
अगला क्वेश्चन है question number 122, which one of the following is co curriculum activity in science teaching. निम्न में से कौन सी क्रिया विज्ञान शिक्षण में पाठ्य सहगामी है? पहला ऑप्शन दिया है साइंस क्लब, दूसरा ऑप्शन दिया है ऑडियो विजुअल एड्स, तीसरा ऑप्शन दिया है टेक्स्ट बुक और चौथा ऑप्शन दिया है ब्लैक बोर्ड। यहाँ पे बात करी जा रही है साइंस की, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Science club, option 1। Next question है question number 123, the process to separate impurities from water, butter from curd, small stones from wheat etcetera is called. यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे सेपरेट की जा रही हैं चीज़ें, जैसे कि इम्प्योरिटीज सेपरेट की जा रही है पानी से, ठीक है, पानी में से जो अशुद्धि होती है उसको हटाया जा रहा है, दही से मक्खन को सेपरेट किया जा रहा है, गेहूँ से छोटे-छोटे जो उसमें स्टोन्स हैं, कंकड़ हैं, उसको अलग करा जा रहा है। तो इस प्रोसेस को या इस क्रिया को क्या कहेंगे? पहला ऑप्शन है मिक्सचर, यहाँ पे कुछ मिक्स नहीं हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे मिक्सचर नहीं होगा। बी ऑप्शन क्या है? सेपरेशन, और यहाँ पे क्या हो रहा है? सेपरेशन ही। सेपरेट मतलब क्या हो रहा है? अलग कर रहे हैं, तो ये कौन सी प्रोसेस होगी? ये सेपरेशन होगा। सेपरेशन मतलब क्या होता है? अलग करना। तो यहाँ पे पृथक्करण हो रहा है, यानी कि सेपरेशन हो रहा है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है question number 124, which of the following statements is true. कौन सा यहाँ पे कथन सही दिया है, स्टेटमेंट सही दिया हुआ है? पहला ऑप्शन दिया है audio visual aids are useful for students, यानी कि जो दृश्य सामग्री होती है वो हेल्पफुल होती है, यूजफुल रहती है बच्चों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए, जो कि बिल्कुल सही है। पढ़ाने में हम लोग ऑडियो विजुअल एड्स का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि प्रोजेक्टर है या कोई भी ऑडियो विजुअल एड्स हमेशा ही यूजफुल रहा है, तो ये तो स्टेटमेंट करेक्ट दिया है। दूसरा देखिए क्या स्टेटमेंट दिया है कि chart and graphs are audio visual aids. देखिए चार्ट और ग्राफ जो होते हैं वो ऑडियो विजुअल्स नहीं होते हैं। ऑडियो विजुअल एड्स क्या होते हैं? जिसे आप देख भी सकें और सुन भी सकें। चार्ट को केवल आप देख पाते हैं लेकिन उससे आवाज़ नहीं आती है तो आप सुन नहीं पाएंगे। तो ये कैसा है? ये ऑडियो विजुअल एड्स नहीं हुआ। ऑडियो विजुअल एड्स वो होते हैं जो आप देख सकें जिन्हें और सुन सकें, जैसे कि टीवी है, कंप्यूटर है, ये ऑडियो विजुअल एड्स में आएगा, प्रोजेक्टर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे चार्ट और ग्राफ्स केवल ही केवल आप उसे देख पाएंगे, सुन नहीं पाएंगे, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत दिया हुआ है। सी स्टेटमेंट है charts are useful only in social studies. देखिए सोशल स्टडीज़ केवल सब्जेक्ट में चार्ट्स का इस्तेमाल नहीं होता है, बल्कि चार्ट्स आप आर्ट में, इवन आप इंग्लिश अगर पढ़ा रहे हैं, आप मैथ के, आप किसी में भी हर सब्जेक्ट में आप चार्ट का इस्तेमाल करते हैं। तो केवल आप यहाँ पे क्या लिखा है, ओनली इन सोशल स्टडीज़, बिल्कुल भी नहीं, ये भी गलत दिया है कथन। डी दिया हुआ है audio visual aids are not important for efficiency in teaching, यानी कि यहाँ पे कह रहे हैं कि ऑडियो विजुअल एड्स इंपॉर्टेंट नहीं है टीचिंग में, तो ये तो गलत दिया है। ऑडियो विजुअल एड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट दिया हुआ है ऑप्शन ए।
अगला क्वेश्चन है question number 125, there is an initial test before actual construction of a test, the initial test is called. परीक्षण की वास्तविक रचना से पूर्व उसकी प्रारंभिक जांच कर लेनी चाहिए, इस प्रारंभिक जांच को क्या कहते हैं? तो इस प्रारंभिक जांच को पायलट स्टडी कहते हैं, जो कि यहाँ पे ऑप्शन तीसरा दिया हुआ है, यानी कि ऑप्शन सी दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 126, which of the following states या country is adjacent to Jaisalmer, Bikaner and Shri Ganganagar districts of Rajasthan. यानी कि कह रहे हैं कि कौन सा राज्य या देश राजस्थान के जैसलमेर, बीकानेर तथा श्री गंगानगर जिलों से लगा हुआ है। पहला ऑप्शन है गुजरात, दूसरा ऑप्शन है मध्य प्रदेश, तीसरा ऑप्शन दिया है हरियाणा या फिर चौथा ऑप्शन है पाकिस्तान। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन में देखें तो राज्य और देश कुछ भी, तो यहाँ पे देश लगा हुआ है जो कि पाकिस्तान देश है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पाकिस्तान। अगला क्वेश्चन है question number 127, solar system chapter से ये आया हुआ है। The name of first artificial satellite was, यानी कि कह रहे हैं कि फर्स्ट आर्टिफिशियल सैटेलाइट का नाम क्या था? नाम था आर्यभट्ट, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी दिया हुआ है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी आर्यभट्ट। अगला क्वेश्चन है question number 128, world environment day is celebrated on. ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है, यूपी टेट में भी आया हुआ है और रीट में भी आया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 128 में पूछा जा रहा है कि वन वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो 5 जून को। इससे करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 129, aquatic animals respire by, यानी कि जलीय जंतु कैसे सांस लेते हैं, श्वसन कैसे करते हैं। एक्वेटिक एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो पानी में रहते हैं। हो सकता है क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा जाए कि मछली कह दी जाए कि मछली किस तरह से श्वसन करती है, तो ध्यान रखिएगा एक्वेटिक एनिमल्स वो एनिमल्स होते हैं जो पानी में रहते हैं। पहला ऑप्शन है लंग्स, अपने फेफड़ों द्वारा, बी ऑप्शन दिया है बुक लंग्स के द्वारा, या सी ऑप्शन दिया है एयर ब्लेडर, या फिर डी ऑप्शन है गिल्स यानी कि गलफड़ों द्वारा। तो एक्वेटिक एनिमल्स अपने गल्फ रेस्पायर करते हैं, श्वसन करते हैं, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, राष्ट्रीय झंडे के बारे में निम्न कथनों का सावधानी पूर्वक अवलोकन कीजिए। यहाँ पे चार कथन दिए हैं। पहला देखिए क्या कथन है, पहला कथन दिया है, सबसे ऊपर जो केसरिया रंग होता है झंडे में वो त्याग एवं बलिदान का प्रतीक है। तो केसरिया रंग त्याग एवं बलिदान का ही प्रतीक होता है, यानी कि यहाँ पे कथन पहला सही दिया है। दूसरा देखिए क्या दिया है, बीच में जो सफ़ेद रंग होता है वो शांति का प्रतीक है, सफ़ेद रंग शांति का ही प्रतीक होता है, यानी कि यहाँ पे कथन दूसरा भी सही है। कथन तीसरा देखिए क्या है, मध्य में जो चक्र होता है वो शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है। देखिए जो चक्र होता है झंडे में वो शांति एवं खुशहाली का प्रतीक नहीं होता है, बल्कि वो प्रगति का प्रतीक है। तो यहाँ पे तीसरा यहाँ पे गलत दिया हुआ है। चौथा देखिए क्या है, चौथा है नीचे जो हरा रंग होता है झंडे में वो शांति एवं खुशहाली का प्रतीक है, ये भी सही है, यानी कि यहाँ पे पहला कथन सही है, दूसरा सही है और चौथा सही है, तीसरा यहाँ पे गलत है। अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन यहाँ पे पहला है पहले से चौथा सत्य, तो ये गलत है। तीसरा यहाँ पे असत्य है। बी देखिए क्या है, पहला दूसरा तीसरा सत्य है और चौथा गलत है, बल्कि तीसरा यहाँ पे क्या था, तीसरा गलत था और चौथा सत्य, यानी कि बी ऑप्शन बी नहीं सही है। सी देखिए क्या है, पहला दूसरा चौथा सत्य है, ये बिल्कुल सही है, पहला भी सही है, दूसरा भी कथन सही है और चौथा भी सत्य है, लेकिन तीसरा गलत है। तो यही यहाँ पे आंसर है, यानी कि तीसरा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 131, morphological features found in the plants and animals according to the environment are called, यानी कि जो वातावरण के अनुरूप पौधे एवं जंतुओं में पाए जाने वाले शारीरिक लक्षणों को कहते हैं। पहला ऑप्शन है अनुकूलन एडेप्टेशन, दूसरा ऑप्शन है पैरासिटिज्म, तीसरा ऑप्शन है मॉडिफिकेशन यानी कि रूपांतरण, या फिर ऑप्शन डी है इनमें से सभी। तो देखिए इसे अनुकूलन कहते हैं यानी कि अडेप्टेशन कहते हैं। अडेप्टेशन मतलब यही होता है कि वातावरण के अनुसार जब जीव या फिर प्लांट्स अपने को ढालते हैं, उसमें सरवाइव करना सीख जाते हैं, इसी को अडेप्टेशन कहते हैं। यानी कि वातावरण के अनुसार अपने, अपने को जीवित रखना, सरवाइव करना, वही अडेप्टेशन कहलाता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अडेप्टेशन। अगला क्वेश्चन है question number 132, bird sanctuary of our state is situated in which district, यानी कि बर्ड सेंचुरी हमारे स्टेट की कहाँ पे सिचुएटेड है, किस डिस्ट्रिक्ट में, किस ज़िले में। पहला ऑप्शन है सवाई माधोपुर, दूसरा ऑप्शन है अलवर, तीसरा ऑप्शन दिया है भरतपुर और चौथा ऑप्शन है उदयपुर। तो देखिए ये है भरतपुर, आंसर हो जाएगा भरतपुर। अगला क्वेश्चन है question number 133, which of the following is not true with respect to air, यानी कि वायु से रिलेटेड यहाँ पे कुछ लिखे हुए हैं कथन, आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे सही नहीं है। पहला ऑप्शन है एयरक्राफ्ट कैन फ्लाई, वायुमान उड़ते हैं, बिल्कुल उड़ते हैं। बी देखिए क्या है, एयर हैज वेट, क्या हवा का भार होता है, सी ऑप्शन है एयर ऑक्यूपाइज स्पेस, क्या हवा जगह घेरती है? आपने देखा होगा अगर बैलून में हवा भरें तो क्या वो जगह घेरेगी? बिल्कुल, भार भी होता है और वो जगह भी घेरती है और वायुमान उड़ते भी हैं। ये तीनों ही सही दिए हैं, लेकिन जो डी ऑप्शन दिया है कि एयर हैज़ कलर, एयर में कोई कलर नहीं होता है। क्या आपने कभी हवा में कलर देखा है? कलर रंगहीन होता है, वायु जो होती है वो रंगहीन होती है, रंग बिल्कुल भी नहीं होता है। तो यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पे नॉट ट्रू पूछा था कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो यही कथन सही नहीं है कि एयर हैज़ कलर, एयर में बल्कि कोई भी कलर नहीं होता है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 134, the energy stored in a spring of a watch is. देखिए जो घड़ी की स्प्रिंग में जो ऊर्जा होती है वो कौन सी होती है? क्या वो मैकेनिकल एनर्जी है या हीट एनर्जी है या लाइट एनर्जी है या इलेक्ट्रिक एनर्जी है? तो ये बिजली से नहीं होती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी नहीं है, ना ही लाइट से है ये, ना ही हीट है ये, बल्कि मैकेनिकल एनर्जी है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यांत्रिक ऊर्जा यानी कि मैकेनिकल एनर्जी, ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 135, germicides used for drinking water are. जो जर्मीसाइड्स डालते हैं ड्रिंकिंग वाटर में, यानी कि पीने के पानी में जो जर्म मारने के लिए जो जर्मीसाइड्स डालते हैं वो क्या होता है? पहला ऑप्शन है पोटेशियम परमैंगनेट एंड क्लोरीन, दूसरा ऑप्शन है potassium chloride and chlorine, C option है सोडियम क्लोराइड एंड ऑक्सीजन, या डी ऑप्शन है पोटेशियम सल्फाइड एंड क्लोरीन। देखिए यहाँ पे सही आंसर है ऑप्शन 1, पोटेशियम परमैंगनेट डालते हैं, जो कि लाल दवाई जिसे कहते हैं, लाल दवा के नाम से भी जानी जाती है पोटेशियम परमैंगनेट, यही डालते हैं जर्म्स को मारने के लिए जर्मीसाइड्स के रूप में पोटेशियम परमैंगनेट एंड क्लोरीन डालते हैं पीने के पानी में, ड्रिंकिंग वाटर में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 136, observe the following carefully. ये जो सिंबल है, ये जो साइन बना हुआ है ट्रैफिक साइन, इसका क्या मतलब है, किस तरफ इंडिकेट करता है? पहला ऑप्शन देखिए क्या है, मेजर रोड, या फिर दूसरा ऑप्शन है नैरो ब्रिज। कल आपने प-, देखा होगा जो मैंने कल आपको पेपर सॉल्व कराया है उसमें कुछ इस तरह का सिंबल था, तो ये सिंबल होता है नैरो ब्रिज का, तो यहाँ पे नैरो ब्रिज आंसर नहीं होगा। सी देखिए क्या है, रेलवे क्रॉसिंग, और डी ऑप्शन है डैमेज्ड रोड यानी कि खराब सड़कें। तो ये जो साइन होता है ट्रैफिक साइन, इसका मतलब होता है डैमेज रोड। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डैमेज रोड। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन है 137, smallpox and rabies disease are caused by. ये जो स्मॉल पॉक्स यानी जिसे छोटी माता कहते हैं और रेबीज, रेबीज क्या होता है, जब कुत्ता काट लेता है तो उस उससे काटने से जो डिसीज़ हो जाती है उसी को रेबीज़ कहते हैं। तो स्मॉल पॉक्स एंड रेबीज़ जो डिसीज़ होती है वो किसकी वजह से होती है? क्या वो वायरस होता है या बैक्टीरिया है या प्रोटोजोआ है या नेमाटोड्स है? तो देखिए ये वायरस होता है, अलग अलग वायरस होते हैं, वायरस के भी कई प्रकार होते हैं। रेबीज़ जो डिसीज़ होती है वो अलग वायरस से होती है, स्मॉल पॉक्स एक अलग वायरस से होती है, लेकिन ये दोनों ही डिसीजेस वायरस से होती है। तो इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन वायरस। अगला क्वेश्चन है question number 138, we take food and digestion takes place, the useful substances from digested food are absorb. हम खाना खाते हैं उसके बाद डाइजेशन होता है, तो जितने भी यूजफुल सब्सटेंसेस होते हैं वो कहाँ एब्जॉर्ब होते हैं? पहला ऑप्शन है स्टमक। देखिए हम जब खाना खाते हैं वो स्टमक में जाता है और सबसे ज़्यादा देर जो भोजन होता है वो स्टमक में ही रहता है। प्रोटीन का डाइजेशन भी स्टमक में स्टार्ट हो जाता है लेकिन कंप्लीट नहीं होता है। इस बात को भी ध्यान रखिएगा, कंप्लीट स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर होता है और जितने भी यूजफुल सब्सटेंसेस होते हैं वो स्मॉल इंटेस्टाइन में ही एब्जॉर्ब होते हैं। यानी कि यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option B small intestine. Small intestine में ही कंप्लीट डाइजेशन होता है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। एब्जॉर्ब भी स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। लार्ज इंटेस्टाइन में जल का एब्जॉर्प्शन होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जो लीवर है वो लार्जेस्ट ग्लैंड है, लीवर बाइल जूस रिलीज करती है, ठीक है, जो स्टोर होता है गॉल ब्लेडर में, इन सबको ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है question number 139, plant synthesis food by photosynthesis, यानी कि जो पौधे होते हैं वो प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन बनाते हैं। तो इस प्रोसेस में जो ये जो प्रक्रिया होती है प्रकाश संश्लेषण में, उसमें क्या-क्या होता है, ठीक है। तो देखिए आपको अगर नहीं याद है तो रिएक्शन ध्यान रखिएगा तो कभी गलत नहीं होगा। Carbon dioxide plus six H two O यानी कि वाटर, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, साथ ही साथ जो क्लोरोफिल होता है उसकी प्रेजेंस में सनलाइट की मदद से फोटोसिंथेसिस प्रकाश संश्लेषण होता है और भोजन के तौर पर ग्लूकोज बनता है C six H twelve O six, ठीक है, और ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है सिक्स ओ टू। तो ये रिएक्शन होती है, ठीक है। ये C six H twelve O six क्या है, ये, ये ग्लूकोज है, तो भोजन के रूप में ग्लूकोज बनाते हैं, साथ ही साथ ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, oxygen gas, carbon dioxide water, इसकी मदद से कार्बन डाइऑक्साइड वाटर, सनलाइट और क्लोरोफिल, इन सब की मदद से ही जो प्लांट होते हैं वो अपना खाना बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन पहले में दिया है oxygen, water, sunlight and chlorophyll, तो ये नहीं होगा, ऑक्सीजन गैस तो वो रिलीज करते हैं, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन वन नहीं होगा। ऑप्शन टू देखिए क्या है, oxygen, sugar, sunlight and water, ये भी नहीं है, ठीक है। ऑप्शन सी देखिए क्या है, carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll, बिल्कुल सही है। इन चारों की मदद से ही जो पौधे होते हैं वो अपना खाना बनाते हैं, जिस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
ऑप्शन डी देखिए क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड, शुगर। देखिए भोजन यानी कि जो ग्लूकोज है वो शुगर ही तो है, तो भोजन के रूप में वो ग्लूकोज बनाते हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पे डी नहीं होगा, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है question number 140, normal temperature of human body is. देखिए यहाँ पे सेल्सियस में दिया है, यूनिट देखिएगा, यूनिट यहाँ पे सेल्सियस दी है, तो नॉर्मल टेम्परेचर ह्यूमन बॉडी का सेल्सियस में 37 होता है, 98.6 जो है वो फ़ारेनहाइट में होता है और 310 केल्विन में होता है। इस बात को ध्यान रखिएगा, नॉर्मल टेम्परेचर, तो यूनिट ध्यान रखिएगा, ऐसा नहीं है कि आपने 98.6 देखा, आपने पढ़ा भी था, तो ये फ़ारेनहाइट में होता है। 37 डिग्री सेल्सियस नॉर्मल टेम्परेचर होता है ह्यूमन बॉडी का, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 141, minerals found in Udaipur and Bhilwara districts are. कौन से खनिज उदयपुर और भीलवाड़ा जिले में पाए जाते हैं, मिलते हैं? तो पहला ऑप्शन दिया था zinc, lead, silver and copper, ये चारों ही पाए जाते हैं। जिंक भी यानी कि जस्ता, सीसा, चांदी एंड तांबा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है question number 142, in which district of Rajasthan is petroleum pumped up. Rajasthan के किस जिले में पेट्रोलियम निकाला जाता है? पहला ऑप्शन है बारान, दूसरा ऑप्शन दिया है भरतपुर, तीसरा ऑप्शन है जोधपुर और चौथा ऑप्शन है बाड़मेर। तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन फोर बाड़मेर। अगला क्वेश्चन है question number 143, moon eclipse occurs when. चंद्र ग्रहण कब होता है? देखिए जैसे कि ये है सूरज, ये क्या है? ये है सन, और सन के चारों ओर चक्कर लगा रही है पृथ्वी। ये क्या है? ये है पृथ्वी यानी कि अर्थ, और अर्थ के चारों ओर चक्कर लगा रहा है मून, ठीक है, अर्थ के चारों ओर चक्कर लगा रहा है मून। ये जब मून चक्कर लगाते लगाते इधर आ जाता है, एक ही लाइन में यहाँ पे है मून, अब ये मून चक्कर लगाते लगाते इधर आ गया है, तो जब मून, ये है मून, ये है सन, जब मून और सन के बीच में पृथ्वी होती है तब क्या होता है? चंद्र ग्रहण होता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा जब अर्थ यानी कि जब पृथ्वी मून और सन के बीच में होती है, यानी कि जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच होती है तब मून इक्लिप्स होता है, यानी कि चंद्र ग्रहण होता है। और जब ये मून चक्कर लगाएगा और पृथ्वी यानी कि अर्थ और सन के बीच में आ जाए, जब ये मून अर्थ और सन के बीच में आ जाता है तब वहाँ पे सूर्य ग्रहण हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन दिया है अर्थ इज बिटवीन सन और मून, जब अर्थ बीच में हो सन और मून के तभी होता है चंद्र ग्रहण। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन। ऑप्शन टू देखिए क्या दिया था, moon is between earth and sun, यानी कि अब मून, अब जो ये मून है ये अर्थ और सन के बीच में आ गया है। तो ये जब ऑप्शन देखिए ऑप्शन बी, तो ये ऑप्शन यानी कि जब मून बीच में हो अर्थ और सन के, तब वहाँ पे चंद्र ग्रहण नहीं बल्कि सूर्य ग्रहण होगा, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो I hope आपको समझ में आया होगा चंद्र ग्रहण क्या कब होता है और सूर्य ग्रहण कब होता है। अगला क्वेश्चन है 144, राष्ट्रीय पशु है। राष्ट्रीय पशु पूछ रहे हैं, पहला है ऑप्शन मोर, दूसरा ऑप्शन है शेर, तीसरा ऑप्शन है बाघ यानी कि टाइगर, और डी ऑप्शन है चिंकारा। ध्यान रखिएगा ये जो चिंकारा है ये राज्य पशु है राजस्थान का, कल हम लोग ये पढ़ चुके हैं। और राज्य वृक्ष है खेजड़नी, ये भी हम लोगों ने कल पढ़ा हुआ था। ठीक है, बाघ यहाँ पे आंसर हो जाएगा क्योंकि राष्ट्रीय पशु बाघ, यहाँ पे पक्षी पूछते तो मोर होता। ठीक है, तो यहाँ पे राष्ट्रीय पशु पूछ रहे थे तो इसलिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी टाइगर। अगला क्वेश्चन है 145, sun city is the name of, यानी कि सूर्य नगरी किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन है जयपुर को, दूसरा ऑप्शन है जैसलमेर को, तीसरा ऑप्शन दिया है बाड़मेर को या फिर जोधपुर को। तो ध्यान रखिएगा सूर्य नगरी जोधपुर को कहा जाता है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन 4। अगला क्वेश्चन है 146, निम्न में से कौन सा कथन सही है? यहाँ पे आपको बताना है कि कौन सा यहाँ पे कथन सही दिया है। पहला दिया है एकल परिवार में दहेज प्रथा सामान्य बात है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है कि जो न्यूक्लियर फैमिली होती है वहाँ पे दहेज प्रथा एक सामान्य बात होती है, तो ये तो सही नहीं है। बी देखिए क्या है, एकल परिवार में बाल श्रम सामान्य बात है, ऐसा भी नहीं है। ठीक है, तो ये भी गलत हुआ। सी देखिए क्या है, दहेज तथा बाल श्रम सामाजिक बुराइयां हैं। बिल्कुल दहेज भी सामाजिक बुराई है और बाल श्रम भी सामाजिक बुराई है, यही यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। डी भी देख लेते हैं, डी ऑप्शन है दहेज तथा बाल श्रम शहरों में सामान्य बात है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि शहरों और नगर, नगरों के अलग-अलग हो, तो ये भी गलत दिया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है 147, मानव शरीर हड्डियों का ढांचा मात्र रह जाता है, इसका कारण है। पहला ऑप्शन है लंबे समय तक तंबाकू ग्रहण करने से, यही करेक्ट है आंसर कि जब वह व्यक्ति लंबे समय तक की तंबाकू का सेवन करता है तो उसका जो शरीर होता है वो केवल हड्डियों का ढांचा रह जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है 148, which of the following materials is not use for a construction of a house, यानी कि यहाँ पे चार ऑप्शन में से कौन सा एक मटेरियल है जो घर बनने में नहीं यूज होता है। आप सभी ने घर बनते हुए कभी ना कभी देखा होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया है सीमेंट, सीमेंट तो यूज होती है। आयरन, लोहे, लोहे की सरियों से ही तो छतें बनती हैं, इसकी हेल्प से स्ट्रक्चर खड़ा होता है, तो आयरन भी ठीक है, स्टोन्स पत्थर भी, लेकिन स्कूटर का काम घर बनने में नहीं होता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा scooter, option D. Second last question है, ऊन प्राप्त होती है। पहला ऑप्शन है भेड़, ऊँट एवं याक के बालों से, दूसरा ऑप्शन है भेड़, शेर एवं ऊँट के बालों से। देखिए शेर आ गया है तो यहाँ पे एलिमिनेट कर दीजिए। ऊँट, हाथी एवं खरगोश के बालों से, तो ये भी नहीं होगा, हाथी से बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1।
अगला क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन इस पेपर का 2012 पेपर 2012 के पेपर का लास्ट क्वेश्चन है, बंदर शेर चूहे के घर क्रमशः। देखिए बंदर जो है वो पेड़ों पर रहता है, शेर गुफा में रहते हैं, चूहे बिल बनाकर रहते हैं। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा दिया है? ऑप्शन तीसरा दिया है, बंदर पेड़ में रहते हैं, शेर गुफा में रहते हैं और चूहे बिल में रहते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन।
पहला क्वेश्चन है question number 121 in which of the following the garden cultivation is studied. निम्न में से किसमें उद्यान कृषि का अध्ययन किया जाता है? पहला ऑप्शन है बॉटनी, दूसरा ऑप्शन है हॉर्टिकल्चर, तीसरा ऑप्शन है जियोलॉजी और चौथा ऑप्शन है एनाटॉमी। देखिए ध्यान रखिएगा बॉटनी में पेड़ पौधे के बारे में अध्ययन होता है, एनाटॉमी में स्ट्रक्चर ऑर्गेनिजम्स का जो स्ट्रक्चर होता है उसके बारे में अध्ययन किया जाता है, जियोलॉजी में अर्थ का अर्थ के बारे में अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर में गार्डन कल्टीवेशन का अध्ययन किया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122। यहाँ पे एक परिभाषा दी है और आपको बताना है ये परिभाषा किसने दी। परिभाषा है विज्ञान प्राकृतिक विषय का व्यवस्थित ज्ञान एवं धारणाओं के मध्य संबंधों का तार्किक अध्ययन है जिसमें ये विषय व्यक्त होते हैं। उपरोक्त विज्ञान की परिभाषा किसने दी? तो ये परिभाषा डब्ल्यू सी डैम्पियर ने दी है। ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे पहला सही। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, पर्यावरण अध्ययन के अधिगम का सिद्धांत कौन सा है? पहला ऑप्शन है आवश्यकता का सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है उपयोगिता का सिद्धांत, तीसरा ऑप्शन है जीवन से संबंधित होने का सिद्धांत, या फिर ऑप्शन डी ये सभी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी ये सभी। अगला क्वेश्चन है question number 124, which gas is responsible for global warming. तो यहाँ पे दो आंसर सही हैं, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है और मीथेन भी होती है, और आंसर की में भी ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट माने गए हैं। तो यहाँ पे सी भी करेक्ट है और बी भी करेक्ट है। ग्लोबल वार्मिंग में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी रिस्पॉन्सिबल मानी जाती है, साथ ही साथ मीथेन भी, इसलिए यहाँ पे दोनों ही आंसर करेक्ट हैं, मीथेन एंड कार्बन डाइऑक्साइड।
अगला क्वेश्चन है question number 125, how many main steps are followed in project method. परियोजना विधि में कितने मुख्य सोपान प्रयुक्त होते हैं? तो यहाँ पे दो आंसर करेक्ट माने गए थे, चौथा वाला और पहला वाला, यानी कि चार और छह। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 126, निम्न में से कौन सा प्राथमिक स्तर पर विज्ञान शिक्षण का वांछित उद्देश्य है? पहला ऑप्शन है विज्ञान के तथ्यों,
और सिद्धांतों एवं इसके अनुप्रयोगों को जानना। दूसरा ऑप्शन है प्राकृतिक जिज्ञासा, सौंदर्य परकता की अनुभूति तथा विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी में सृजनात्मकता का पोषण। सी ऑप्शन दिया था ईमानदारी, सत्यनिष्ठा और संयोग के मूल्यों को आत्मसात करना, या फिर ऑप्शन फोर ये सभी। तो विज्ञान शिक्षण का ये सभी उद्देश्य होता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127, विशिष्ट से सामान्य का सिद्धांत निम्न में से किसमें प्रयोग होता है? पहला ऑप्शन है विश्लेषण विधि, तो विश्लेषण विधि नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन है ह्यूरिस्टिक मेथड, तीसरा ऑप्शन है सिंथेटिक मेथड और चौथा ऑप्शन है इंडक्टिव मेथड यानी कि आगमन विधि। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे आगमन विधि। आगमन विधि में ही विशिष्ट से सामान्य की ओर जाते हैं, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 128, छोटी कक्षाओं में पर्यावरण अध्ययन विषय में रुचि उत्पन्न करने के लिए पढ़ाने का तरीका होना चाहिए। पहला है आगमन, दूसरा है यहाँ पे मनोरंजन एवं खेल संबंधी, तीसरा है रटनी का और चौथा है निगमन विधि। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे छोटी कक्षाओं की बात हो रही है। छोटी कक्षाओं में बच्चों को जब आप कहानी किस्सों के द्वारा पर्यावरण से आप इंट्रोड्यूस करेंगे, उन्हें समझाएंगे चीज़ें, पॉल्यूशन कैसे होती हैं, तो ये सब चीज़ें मनोरंजन के द्वारा अगर आप उन्हें खेल खेल के द्वारा सिखाएंगे तो बच्चा जल्दी सीखेगा, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 129, अच्छे प्रिंस पद की क्या विशेषता होती है? पहला ऑप्शन है वेद्यता, दूसरा ऑप्शन है विश्वसनीयता और सी ऑप्शन है ए एंड बी दोनों और चौथा ऑप्शन है विस्तृत। देखिए विस्तृत यानी कि कॉम्प्रहेंसिव ये नहीं होती है, व्यापकता नहीं होती है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, क्योंकि ऑप्शन सी में दोनों ही ऑप्शन है, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी, जो कि बिल्कुल सही है। वेद्यता भी होनी चाहिए, साथ ही साथ विश्वसनीयता भी होनी चाहिए, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130, which is projected aids, कौन सा इसमें प्रोजेक्टेड एड्स है? तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिस्ट देख लीजिए, यहाँ पे ये जो लिखा है ये प्रोजेक्टेड एड्स हैं और ये नॉन प्रोजेक्टेड है। ठीक है, तो देखिए प्रोजेक्टेड एड्स में सबसे पहला ही लिखा हुआ है ओ एच पी। ठीक है, इन सभी को देख लीजिएगा, हो सकता है अगली बार कोई और ऑप्शन दे दें, तो इनको देख के जाइएगा। प्रोजेक्टेड एड्स में ये सभी आएंगे, ओ एच पी भी इसी में आता है। तो इसका आंसर तो मिल गया, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहे थे कि कौन सा प्रोजेक्टेड एड्स है, तो कौन सा है, ओ एच पी है। ओ एच पी क्या होता है? ओ एच पी
ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है, जो कि इस तरह का होता है। ठीक है, यहाँ पे आपको ये दिख रहा है, यही है ओवरहेड प्रोजेक्टर। इस पे शीट रखी जाती है, शीट में टीचर्स ओएचपी पेन से नोट्स बनाते हैं, डायग्राम बनाते हैं और जब ये शीट इस पर रखते हैं तो ये यहाँ पे शो होती है। इस तरह से पढ़ाई होती है। यहाँ पे आंसर हो जाएगा ओ एच पी प्रोजेक्टर। ठीक है, ओ एच पी प्रोजेक्टर यहाँ पे हो जाएगा। और यहाँ पे सी ऑप्शन दिया है मॉडल और डी ऑप्शन दिया है फिनेनल बोर्ड। तो देखिए यहाँ पे जो पहला ऑप्शन है बुलेटिन बोर्ड, तो बुलेटिन बोर्ड यहाँ पे मैंने एक पिक्चर लगाई है ताकि आपको समझ में आए कि बुलेटिन बोर्ड क्या होता है, कुछ इस तरह का होता है। ठीक है, और यहाँ पे देखिए मॉडल और फिनेनल बोर्ड जो है वो नॉन प्रोजेक्टेड में आएगा। यहाँ पे जो मैंने आपको लिस्ट दिखाई है नॉन प्रोजेक्टेड में, इसमें देखिए लिखा हुआ है, ये रहा मॉडल और ये रहा फिनेनल बोर्ड्स। ठीक है, तो ये दोनों नॉन प्रोजेक्टेड हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी ओ एच पी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131, कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है? ठीक है, यहाँ आपसे पूछें कि कौन सी विशेषता परिवार की नहीं है। पहला ऑप्शन देखिए क्या है, कम से कम दो भिन्न लिंग वाले वयस्क साथ रहते हों, तो ये तो है, ठीक है, ये तो सही है। दूसरा ऑप्शन देखिए क्या है, प्रत्येक सदस्य को आय भिन्न जमा की जाती है। ये ज़रूरी नहीं है कि हर की इनकम अलग-अलग जमा की जाए, भिन्न जमा की जाए, हर घर की अपनी अपनी होती है। ठीक है, तो ये नहीं हो सकता है कि ये ज़रूरी नहीं है कि हर व्यक्ति जो कमा रहा है वो अलग-अलग सेपरेट करे, अलग-अलग सेव करे, अलग-अलग रखे, तो ये नहीं है विशेषता। बाकी तीसरा देखिए क्या दिया है, वह सामान, आवास, भोजन और सामान सामाजिक क्रियाओं का उपयोग करते हों, ये भी है। डी देखिए क्या है, सुरक्षा एवं बच्चों का साझा उत्तरदायित्व है, तो ये भी सही है। यानी कि यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्योंकि यहाँ पे कौन सी विशेषता नहीं है परिवार की ये पूछा था, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132, राष्ट्रीय बाल श्रम उन्मूलन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? तो ये 26 सितंबर को की गई थी 1994 में। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, भारत में बाल विवाह निरोध अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? तो सबसे पहले इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए कि बाल बाल विवाह निरोध अधिनियम क्या है। तो देखिए, बाल विवाह निरोध अधिनियम 1929 में पहली बार लागू हुआ था। 2006 में संशोधन बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 लागू हुआ। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 2006 में संशोधन। सबसे पहले 1929 में पहली बार लागू हुआ था, उसके बाद संशोधन 2006 में लागू हुआ। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1 2006। आगे देखिए तीसरा पॉइंट है, जम्मू और कश्मीर को छोड़कर पूरे देश में लागू है कानून।
शादी की न्यूनतम उम्र लड़के की 21 साल होती है और लड़की की 18 साल होती है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। फिफ्थ देखिए पॉइंट क्या है, शादी अमान्य करार दिलवाने का अधिकार है ये, ठीक है। सिक्स देखिए क्या है, जिसने भी बाल विवाह किया उसे दंड मिल सकता है, दो साल तक की सज़ा है, एक लाख तक का जुर्माना है, या ये दोनों ही। तो ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है question number 134, which is not a correct match. कौन सा यहाँ पे करेक्ट मैच नहीं है? यहाँ पे कपड़े के टाइप लिखे हैं और यहाँ पे स्टेट लिखे हैं, यानी कि किस तरह के वस्त्र किस राज्य में चलते हैं वो लिखे हैं। देखिए सबसे पहला यहाँ पे है फिरन। फिरन जम्मू कश्मीर, बिल्कुल सही है। फिरन क्या होता है? फिरन इस तरह के कपड़े होते हैं ढीले ढीले, जम्मू कश्मीर के लोग इस तरह के कपड़े पहनते हैं जिसे फिरन कहते हैं। ये क्वेश्चन 2012 में आया हुआ है। तो फिरन जम्मू कश्मीर बिल्कुल सही, वस्त्र फिरन जम्मू कश्मीर स्टेट में ही पहना जाता है। अगला है यहाँ पे बी पानू भाजू। जो पानू भाजू है वो वेस्ट बंगाल यहाँ पे लिखा है, जबकि पानू भाजू जो वस्त्र है वो वेस्ट बंगाल में नहीं बल्कि गोवा में चलता है। यहाँ पे मैंने वस्त्र की पिक भी लगाई हुई है पानू भाजू की, ये गोवा में होता है, वेस्ट बंगाल में नहीं। यही यहाँ पे इनकरेक्ट दिया है और आपको यहाँ पे यही बताना था कि कौन सा इनकरेक्ट है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। ऑप्शन सी देखिए क्या है, ऑप्शन सी यहाँ पे दिया है रहीदे। रहीदे हिमाचल प्रदेश, बिल्कुल सही है। रहीदे कुछ इस तरह का होता है वस्त्र जो हिमाचल प्रदेश में पहने जाते हैं, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। आगे देखिए फोर्थ क्या दिया है, फुलकारी। फुलकारी पंजाब, बिल्कुल सही, ये भी दिया है। फुलकारी इस तरह का होता है जैसे कि दुपट्टा उड़े हैं, ये फुलकारी है जो कि पंजाबी लोग पहनते हैं, पंजाब में पहना जाता है, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया है। यानी कि यहाँ पे इनकरेक्ट दिया हुआ था ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 135, निम्न में से कौन सा पत्थर राजस्थान के घरों में फर्श बनाने में उपयोग नहीं लिया जाता? पहला देखिए क्या है, पहला ऑप्शन है मार्बल। मार्बल बिल्कुल लिया जाता है फर्श बनाने में राजस्थान में, कुछ इस तरह का होता है, तो ये तो सही दिया है। बी ऑप्शन दिया है कोटा स्टोन, ठीक है, बी ऑप्शन दिया है कोटा स्टोन। कोटा स्टोन इस तरह का होता है, यहाँ पे मैंने पिक्चर लगाई हुई है, इस तरह से फर्श बनता है इस स्टोन से, जो कि राजस्थान में भी यूज होता है, ये भी करेक्ट है। सी यहाँ पे दिया है सोप स्टोन। सोप स्टोन इस तरह का होता है, ये फर्श बनाने में नहीं यूज होता है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सोप स्टोन, ठीक है। सैंड स्टोन क्या होता है, सैंड स्टोन यहाँ पे मैंने पिक लगाई है, इस तरह का होता है स्टोन, इसका भी इस्तेमाल किया जाता है फर्श बनाने में, लेकिन सोप स्टोन का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा आंसर ऑप्शन सी। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में पूछा जा रहा है राजस्थान में घरों के फर्श बनाने में, ठीक है, तो सोप स्टोन का इस्तेमाल राजस्थान के घरों के फर्श बनाने में नहीं किया जाता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन बोनस क्वेश्चन है, इसलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137, कौन सा सुमेलित नहीं है? यहाँ पे मेले दिए हैं और यहाँ पे जिस राज्य में मेले पड़ते हैं वो राज्य यहाँ पे दिया है। देखिए अंबाजी मेला गुजरात में होता है, बिल्कुल सही दिया है। बी ऑप्शन है माघ मेला, माघ मेला उत्तर प्रदेश में होता है, ये भी एकदम करेक्ट है। नैना देवी मेला, तो नैना देवी मेला यहाँ पे आसाम लिखा है, तो असम में नहीं बल्कि हिमाचल प्रदेश में होता है, इसलिए यहाँ पे इनकरेक्ट हुआ ऑप्शन सी। यही यहाँ पे आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे इनकरेक्ट ही आपको बताना था। यहाँ पे डी ऑप्शन दिया है बेनेश्वर मेला, तो बेनेश्वर मेला राजस्थान में होता है, ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया है, यानी कि करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 138, Rajasthan state chemical works कहाँ स्थित है? ये डीडवाना में स्थित है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 1 डीडवाना। अगला क्वेश्चन बोनस क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 140, राजस्थान के कुल लोकसभा सदस्यों की संख्या है, तो कुल 25 है, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे 25। अगला क्वेश्चन है where will you find ciliated epithelium in the body of animals, तो ये सीलिएटेड एपिथेलियम ब्रोंकियोल में होता है, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी ब्रोंकियोल। अगला क्वेश्चन है question number 142, which of the following is not a simple tissue. कौन सा यहाँ पे सिंपल टिश्यू नहीं है? तो सबसे पहले देख लीजिए, सिंपल टिश्यू पैरेन्काइमा भी होता है, स्केलेरेन्काइमा भी होता है और कॉलेनकाइमा भी होता है, लेकिन जो ये जाइलम होता है सिंपल टिश्यू नहीं होता है बल्कि ये कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है, इसलिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा जाइलम, क्योंकि बाकी ये तीनों ही सिंपल टिश्यू होते हैं, लेकिन जाइलम सिंपल टिश्यू नहीं कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई। अगला क्वेश्चन है question number 143, malaria is cause by. इससे पहले वाले पेपर में म-, डेंगू पूछा था कि डेंगू किस मच्छर से होता है, अब पूछा है मलेरिया का कारण क्या है। पहला ऑप्शन है प्लास्मोडियम फाल्सीपेरम, जो कि बिल्कुल सही है, इसी के कारण मलेरिया होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 144, which of the following is one of three biodiversity hot spots of India. तो सबसे पहले इन तीनों के नाम जान लीजिए। पहला नाम है हिमालय, दूसरा नाम है वेस्टर्न घाट्स, तीसरा नाम है इंडो बर्मा रीजन। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए तो ऑप्शन में हिमालय दिया हुआ है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हिमालय। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 145, 2011 का पेपर जो हम लोगों ने सॉल्व किया उसमें भी राज्य वृक्ष पूछा था। राज्य वृक्ष है खेजड़नी, ठीक है, राज्य वृक्ष, राज्य पक्षी, राज्य पशु राजस्थान के पढ़ के जाइएगा। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है राजस्थान का राज्य पशु कौन सा है, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी ऊँट है। यहाँ पे अगर आता कि नेशनल एनिमल कौन सा है इंडिया का, तब यहाँ पे आंसर आता टाइगर, जो कि 2012 के पेपर में पूछा गया है।
आंसर हो जाएगा यहाँ पे कैमल, यानी कि स्टेट पूछा स्टेट एनिमल ऑफ राजस्थान, तो कैमल है, ऊँट है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 146, concave mirror can form image when the object is place very close to the mirror. यानी कि जब ऑब्जेक्ट को बहुत ही करीब आप रख दें तो किस तरह की इमेज फॉर्म होगी, तो वर्चुअल, इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड, इस तरह की इमेज फॉर्म होगी, वर्चुअल यानी कि आभासी, सीधी एंड मैग्नीफाइड। अगला क्वेश्चन है question number 147, which is not a source of air pollution. कौन सा यहाँ पे सोर्स नहीं है एयर पॉल्यूशन का? ठीक है, देखिए ऑटोमोबाइल्स से तो एयर पॉल्यूशन होता ही है, तो ये तो सोर्स है। ठीक है, बी इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज से भी धुएँ निकलते हैं, तो ये भी सोर्स ही है। यहाँ पे सी सी दिया है सॉलिड वेस्ट। देखिए सॉलिड वेस्ट नहीं सोर्स होता है एयर पॉल्यूशन का। ठीक है, सॉलिड वेस्ट से एयर पॉल्यूशन नहीं होगा, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ऑप्शन डी तो डस्ट पार्टिकल्स है, तो ये तो है ही एयर पॉल्यूशन। ठीक है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सॉलिड वेस्ट। अगला क्वेश्चन है question number 148, which statement is correct in the following. पहला है ऑल मेटल्स आर टेंसाइल। देखिए टेंसाइल यानी कि तन्य मतलब होता है तार बन जाए जिसके, ठीक है, तो सभी मेटल्स टेंसाइल नहीं होते हैं, सब एक से नहीं होते, कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे पहला नहीं होगा। बी दिया है all non metals are tensile, ऐसा भी नहीं है कि सारे नॉन मेटल्स टेंसाइल होते हैं। सी दिया है जनरली मेटल्स आर टेंसाइल, ये बिल्कुल सही है कि सामान्यतः धातुएँ तन्नी होती हैं, लेकिन सभी ये नहीं कह सकते हैं क्योंकि कुछ एक्सेप्शन भी पाए जाते हैं, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है which is not a renewable resources in Rajasthan. Rajasthan में कौन सा नवी नवीकरण संसाधन नहीं है? यहाँ पे नेचुरल गैस है, नेचुरल गैस, पेट्रोलियम, कोल, ये अगर आप ज़्यादा यूज़ करेंगे तो आगे जाके अगली जनरेशन को ये नहीं मिलने वाला है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। लास्ट क्वेश्चन है question number 150, which of the following is not listed as wetland in Ramsar convention. कौन सा रामसर घोषणा की सूची में नम क्षेत्र नहीं है? यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी राजसमंद झील। करेक्ट आंसर
यहाँ पे क्वेश्चन है which is the state bird of Rajasthan. इस तरह के क्वेश्चन बार बार आते हैं, किसी में स्टेट बर्ड पूछी जाती है, स्टेट बर्ड राजस्थान की क्या है, स्टेट एनिमल क्या है, स्टेट ट्री क्या है, तो इन सबको पढ़ के जाइएगा राजस्थान का। अगर आप रीट का पेपर देने वाले हैं तो कम से कम आप ये सब चीज़ें ज़रूर पढ़ के जाएं। ये बार बार आए हुए हैं, रिपीट हुआ है और ये क्वेश्चन भी रिपीट ही हुआ है। ठीक है, which is the state bird of Rajasthan. Rajasthan का राज्य पक्षी कौन सा है? पहला ऑप्शन दिया है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिसे हिंदी में कहते हैं गोडावन, तो यही है राजस्थान का राज्य पक्षी। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। देखिए नेशनल 2015 में नेशनल एनिमल पूछा था, नेशनल एनिमल इंडिया का क्या है, तब आंसर हुआ था टाइगर। अगर पूछते कि राज्य
जंतु जिसे एनिमल कहते हैं, यानी कि स्टेट एनिमल अगर राजस्थान का पूछते तो कैमल यानी कि ऊँट, ये भी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है। स्टेट ट्री कौन सा है राजस्थान का? खेजड़नी ट्री है। स्टेट बर्ड क्या है? स्टेट बर्ड है गोडावन राजस्थान की, ठीक है। पिकॉक क्या है? पिकॉक नेशनल बर्ड है इंडिया की। नेशनल बर्ड ऑफ इंडिया अगर पूछते तब पिकॉक होता। डी जो यहाँ पे क्रेन यानी कि सारस है, सारस स्टेट बर्ड है उत्तर प्रदेश की, इस बात को भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 121 का ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 122, which is correctly matched, ठीक है, कौन सा यहाँ पे सही है? पहला ऑप्शन यहाँ पे है, पहला option Bombay natural history, history society कहाँ पे है? न्यू दिल्ली। यहाँ पे देखिए न्यू दिल्ली दिया है, जबकि ये न्यू दिल्ली में नहीं बल्कि ये मुंबई में है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन दिया है botanical survey of India Kolkata. C option दिया है wild life institute of India Coimbatore. देखिए ये भी कोयम्बटूर में नहीं है, ये बल्कि उत्तराखंड में है, तो ये भी गलत है। डी देखिए क्या दिया है, नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये जोधपुर लिखा है, जबकि ये जोधपुर में नहीं बल्कि ये यूपी में पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, क्योंकि botanical survey of India Kolkata में है, तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन बी।
अगला क्वेश्चन है question number 123, which of the following is not a source of renewable energy. यही क्वेश्चन 2015 में आया था, केवल ऑप्शन चेंज थे। सबसे पहले इस क्वेश्चन को समझिए, रेन्यूएबल एनर्जी क्या होता है? ऐसी एनर्जी जिसे आप जितना भी इस्तेमाल करें वो ख़त्म ना हो, ऐसी एनर्जी जिसे आप जितना भी इस्तेमाल करें वो ख़त्म ना हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे पहला ऑप्शन है फॉसिल फ्यूल, 2015 में सेम यही क्वेश्चन था, बस ऑप्शन में दिया था नेचुरल गैस, तो हम लोगों ने टिक लगाया था नेचुरल गैस। क्यों टिक लगाया था नेचुरल गैस? क्योंकि coal, petroleum and natural gas क्या है? फॉसिल फ्यूल है। कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस फॉसिल फ्यूल है, इसलिए वहाँ पे टिक लगाया था नेचुरल गैस। यहाँ पे उन्होंने फॉसिल फ्यूल दिया है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे फॉसिल फ्यूल। रेन्यूएबल एनर्जी वो एनर्जी होती है जिसे आप जितना भी इस्तेमाल करें वो ख़त्म ना हो। जैसे यहाँ पे बी ऑप्शन दिया है हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। हाइड्रो, देखिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक लैंग्वेज में समझा रही हूँ, कोई भी बुक की लैंग्वेज नहीं यूज़ कर रही हूँ। हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी यानी कि जो बिजली, बिजली बनती है पानी से, तो देखिए पानी हमेशा आएगा, तो पानी से जो बिजली बनेगी वो ख़त्म नहीं होगी आप जितना भी इस्तेमाल करें, इसलिए ये नहीं होगा आंसर। सोलर एनर्जी, सूरज से जो एनर्जी मिलती है, सनलाइट से जो एनर्जी मिल रही है वो भी ख़त्म नहीं होगी। विंड एनर्जी, हवा से जो हमें एनर्जी मिल रही है वो भी ख़त्म नहीं होगी। लेकिन फॉसिल फ्यूल कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस होती है, और अगर आप नहीं जानते हैं coal, petroleum and natural gas को बनने में मिलियन ईयर्स लगते हैं। अगर हमने उसका इस्तेमाल सही नहीं किया, यानी कि ज़्यादा किया, तो आगे जाके आगे वाली जो जनरेशन आ रही है उसको ये नहीं मिलेंगे, कोल, पेट्रोलियम, नेचुरल गैस नहीं मिलेंगे, फॉसिल फ्यूल। अगर आप इस वर्ड का मीनिंग समझना चाहते हैं तो फ्यूल ईंधन, हिंदी में जीवाश्म ईंधन कहते हैं, तो फ्यूल ईंधन होता है।
ईंधन क्या होता है? ईंधन किसी भी पदार्थ को जब आप जलाते हैं उससे जो हीट मिलती है उसे फ्यूल कहते हैं। फॉसिल, फॉसिल मतलब होता है डेड एनिमल्स एंड प्लांट से जो एनर्जी मिल, हीट मिलती है, ठीक है, जो हीट मिलती है फॉसिल, जिस भी पदार्थ को आप जलाएंगे आपको हीट मिलेगी। तो अगर आप डेड एनिमल्स प्लांट से, अगर आप नहीं जानते तो देखिए कोल पेट्रोलियम को बनने में मिलियंस लगते हैं समय, और किससे बनते हैं? डेड एनिमल प्लांट से ही तो कोल पेट्रोलियम और नेचुरल गैस तैयार होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन, जीवाश्म ईंधन। अगला क्वेश्चन है question number 124, who coined the term ecosystem. Question है कि इकोसिस्टम शब्द का इस्तेमाल सर्वप्रथम किसने किया था? पहला ऑप्शन है हैकेल और सी ऑप्शन दिया है तांसले ने। तो ध्यान रखिएगा हैकेल ने नहीं बल्कि यहाँ पे आंसर हो जाएगा सी तांसले ने, ई जी तांसले ने। हैकेल इकोसिस्टम नहीं बल्कि इकोलॉजी, अगर यहाँ पे इकोलॉजी शब्द होता तब यहाँ पे आंसर हो जाता ऑप्शन वन, क्योंकि इकोलॉजी का इस्तेमाल हैकेल ने किया है, लेकिन इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग तांसले ने किया है, ई जी तांसले ने 1935 में। इकोसिस्टम होता क्या है इसको भी समझ लीजिए। इकोसिस्टम क्या है? Interaction between biotic and abiotic component of environment is called ecosystem. यानी कि जो जीव समुदा-, समुदाय में जो जीव है और उनके चारों ओर जो अजीव वातावरण है, इसमें जो परस्पर संबंध है, एक दूसरे पर ये क्या करते हैं, प्रभाव डालते हैं, इसी को ही इकोसिस्टम कहते हैं।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125, भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी सही है, मासिनराम जो कि मेघालय में पड़ता है, तो करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 126, biotic component of environment includes, यानी कि पर्यावरण के जैविक घटक में शामिल है। तो हमारे इकोसिस्टम के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो बायोटिक और दूसरा अबायोटिक, यानी कि एक जैविक और दूसरा अजैविक। तो जैविक में यानी कि बायोटिक में ध्यान रखिएगा plants, animals and micro organisms आते हैं। उसके अलावा जो जल होता है, पानी, सॉल्ट, गैसेस यानी कि air, protein, carbohydrate, fat, light, temperature, electricity, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये सभी एबायोटिक में आएंगे। लेकिन बायोटिक में प्लांट्स आएंगे, एनिमल्स आएंगे और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आएंगे, इसको ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन देखिए, पहला दिया है लैंड, तो लैंड आपका एबायोटिक कंपोनेंट है, ठीक है। एयर देखिए, गैसेस मैंने आपको बताया, तो गैसेस एयर यानी कि एयर भी क्या है, एयर भी आपका एबायोटिक होगा, वाटर भी एबायोटिक है, लेकिन बायोटिक में प्लांट्स आएंगे, एनिमल्स आएंगे और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आएंगे। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी, पौधे।
अगला क्वेश्चन है question number 127, Minamata disease is related to which of the following, किससे रिलेटेड है? पहला ऑप्शन है कैडमियम पॉल्यूशन से, तो कैडमियम पॉल्यूशन से मिनीमाता रोग नहीं होता है बल्कि इटाई इटाई नामक रोग होता है, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन 1 नहीं होगा। ऑप्शन बी जो है वो है एस ओ टू पॉल्यूशन, तो एस ओ टू पॉल्यूशन से अस्थमा जैसी बीमारियाँ होती हैं, यानी कि रेस्पिरेशन में जो दिक्कत लाती हैं उस तरह की बीमारियाँ होती हैं एस ओ टू पॉल्यूशन से। सी ऑप्शन है यहाँ पे एच जी पॉल्यूशन, यही यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। एच जी क्या होता है? एच जी मरकरी होती है जिसे हिंदी में कहते हैं पारा। जब पानी में पारा जब इन्वॉल्व हो जाता है, यानी कि सबसे पहले देखिए ये जो डिसीज़ है मिनीमाता डिसीज़, ये जापान में हुआ था। जापान में एक शहर था मिनीमाटा नाम का, वहीं से सबसे पहले वहाँ पे ही ये डिसीज़ हुआ था, इसीलिए इस डिसीज़ का नाम मिनीमाटा डिसीज़ है। वहाँ पे जो इंडस्ट्रियाँ होती थी, जब वो वेस्ट मटेरियल जिसमें पारा इन्वॉल्व होता था, वो वेस्ट मटेरियल जब समुद्र नदियों में जाता था तो समुद्र और नदियों में जो मछली होती थी वो उस वेस्ट मटेरियल को खा लेती हैं। तो पारा प्रदूषण मछलियों से ही होता है, जब उसको मनुष्य खाते हैं उन मछलियों को तो उनको डिसीज़ हो जाती है, वो डिसीज़ मिनीमाटा डिसीज़ ही है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 128, which one of the following is non projected teaching aid. कौन से यहाँ पे नॉन प्रोजेक्टेड टीचिंग एड्स है? देखिए प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड में फ़र्क होता है। नॉन प्रोजेक्टेड वो होते हैं जिन्हें आप स्क्रीन पर ना दिखाएं, ठीक है, और प्रोजेक्टेड वो होते हैं जिन्हें आप स्क्रीन पर दिखाएं। कल यानी कि जो हम लोगों ने कल पेपर सॉल्व किया है 2015 का, उसमें क्वेश्चन पूछा था कि प्रोजेक्टेड एड कौन सा है, तो उसमें ओ एच पी ऑप्शन दिया था, तो हम लोगों ने ठीक ओ एच पी करा था। यहाँ पे पूछ रहे हैं कि नॉन प्रोजेक्टेड टीचिंग एड कौन सा है। देखिए फिल्म स्ट्रिप, एपिडोस्कोप, स्लाइड, ये सभी कैसे हैं? ये सभी प्रोजेक्टेड टीचिंग एड है। ओ एच पी आ जाए, ठीक है, ओ एच पी हो, स्लाइड्स हो या एल सी डी हो, प्रोजेक्टर हो, ये सभी प्रोजेक्टिंग टीचिंग एड में आएगा। यहाँ पे पूछे नॉन प्रोजेक्टेड एड, तो नॉन प्रोजेक्टेड टीचिंग एड में चार्ट हो जाएगा, ठीक है, चार्ट्स हैं, बुक्स हैं, ये सभी नॉन प्रोजेक्टेड टीचिंग एड आएंगे। बुक्स हैं या मॉडल आ जाए या चार्ट्स आ जाएं या फिलिप चार्ट्स आ जाएं, ये सभी कैसे हैं? ये सभी नॉन प्रोजेक्टेड होंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी चार्ट। अगला क्वेश्चन है question number 129, which one of the following activity is not related with environment conservation, यानी कि पर्यावरण संरक्षण से संबंधित कौन सी गतिविधि नहीं है। पहला ऑप्शन दिया है डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन। दूसरा ऑप्शन दिया है कंजर्वेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है, यहाँ पे प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण हो रहा है तो ये भी सही है। डी देखिए क्या है, क्लीनिंग ऑफ वाटर बॉडीज, जलाशयों की सफाई, ये भी सही है। मैसिव प्लांटेशन, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे डिफॉरेस्टेशन, देखिए डिफॉरेस्टेशन क्या होता है, पेड़ों को कटिंग करना, बल्कि क्या कहा गया, अगर आपको इन्वायरमेंट हेल्थी रखना है तो आप पेड़ ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। यहाँ पे ऑप्शन 1 दिया है डिफॉरेस्टेशन, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आप डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं तो इन्वायरमेंट नहीं बचेगा, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन 1 डिफॉरेस्टेशन।
अगला क्वेश्चन है question number 130, in which environmental education which teaching method is related to group discussion. कौन सा ग्रुप डिस्कशन से रिलेटेड है? पहला ऑप्शन है रोल प्ले, दूसरा ऑप्शन है लेक्चर, तीसरा ऑप्शन है नरेशन और डी ऑप्शन है सिंपोसियम। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंपोसियम, यानी कि विचार गोष्ठी। विचार गोष्ठी में क्या होता है, सब लोग समूह में बात करते हैं, डिस्कशन करते हैं किसी भी टॉपिक को लेकर, परिचर्चा होती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे option D. Question number 131 है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन सीसीई का मुख्य उद्देश्य है। पहला ऑप्शन दिया है विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना, यानी कि बालक के हर पहलू का, चाहे वो रुचि हो, चाहे वो पढ़ने में कैसा भी हो, यानी कि पढ़ाई उसकी किस तरह वो पढ़ने में है, किस तरफ उसका इंटरेस्ट है, कितने कौशल यानी कि कितनी स्किल्स उसकी डेवलप हो रही, कौन-कौन से स्किल डेवलप हो रहे, सभी पहलुओं का मूल्यांकन करना ही सीसीई का उद्देश्य होता है। ठीक है, हर पक्ष का, हर पहलुओं का, प्रत्येक पहलू का मूल्यांकन करना ही सीसीई का उद्देश्य है। इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। ऑप्शन 2 देखिए क्या दिया था कि विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक की रुचि, केवल रुचि का नहीं, ठीक है। सी देखिए क्या है, विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के ज्ञान एवं बोध का, केवल ज्ञान या बोध का नहीं बल्कि रुचि का भी, ज्ञान का भी, बोध का भी, प्रत्येक पहलू का। सी डी देखिए क्या है, विद्यालय में उपस्थिति के समय बालक के कौशलों का। देखिए प्रत्येक पहलू में रुचि भी आ जाएगा, ज्ञान भी आ जाएगा, बोध भी आ जाएगा, कौशलों यानी कि उसके स्किल, उसके अंडरस्टैंडिंग, नॉलेज, इंटरेस्ट, सबका मूल्यांकन करना ही सीसीई का उद्देश्य होता है। इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 132, full form of IEEP। देखिए फुल फॉर्म भी कई बार पेपर में आ चुका है, इससे पहले जो पेपर सॉल्व किया था उसमें एटीएम का फुल फॉर्म पूछा था। आज के पेपर में यानी कि 2017 जो सॉल्व कर रहे हैं आज हम लोग पेपर 2017 का, उसमें आईईईपी का फुल फॉर्म पूछा है। तो I for international, E for environmental, E for education and P for programme, यानी कि international environmental education programme IEEP का फुल फॉर्म होता है। इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, पर्यावरण अध्ययन शिक्षण के दौरान विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए निम्नलिखित में से किस आंकलन सूचक का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए। यहाँ पे पूछे कि नहीं किया जाना चाहिए। अभी क्या कह रहे हैं कि विद्यार्थियों की शैक्षिक उपलब्धियों को देखने के लिए, तो पहला है अवलोकन। जाहिर सी बात है जब आप बच्चों को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता चलेगा, ठीक है, ऑब्जर्वेशन भी सही है यानी कि अवलोकन भी सही दिया है। चर्चा करना, आप बच्चों से डिस्कशन करेंगे, ये भी सही है। प्रयोग करना, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे जो डी ऑप्शन दिया है उपचारात्मक शिक्षण करना, तो सबसे पहले आप देखेंगे, समझेंगे, डायग्नोस करेंगे, देन उसके बाद रेमेडी देंगे। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा है। रेमेडियल टीचिंग, उपचारात्मक शिक्षण करना, ये हो जाएगा इसका सही आंसर।
अगला क्वेश्चन है question number 134, which one of the following is not a characteristics of good teaching, यानी कि कौन सा कैरेक्टर नहीं है एक अच्छे टीचिंग का। ठीक है, एक अच्छे टीचिंग का कौन सा नहीं है। पहला देखिए क्या है, good teaching is based on activity. Activity के साथ अगर आप टीचिंग कर रहे हैं तो ये तो बहुत अच्छी बात है। बी देखिए क्या है, गुड टीचिंग इज डेमोक्रेटिक, यानी कि लोकतांत्रिक होता है, बिल्कुल सही, आज़ादी होनी चाहिए हर बच्चे को, कोई भी अगर उसमें डाउट पूछ, क्वेश्चन में डाउट आ रहा है तो बच्चा पूछ सके। ठीक है, तो डेमोक्रेटिक भी सही है। सी देखिए क्या लिखा है, good teaching is not value based, value based नहीं होनी चाहिए, ये गलत है, बल्कि वैल्यू बेस्ड होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। डी में दिया है कि good teaching is plan with definite aim, बिल्कुल सही, जो भी एम है, जो भी निश्चित उद्देश्य है उस, उसके हिसाब से ही प्लान होना चाहिए, ये भी सही है। यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है question number 135, which one of the following choice is not included in the content of environmental study. Environmental study में कौन सा कंटेंट नहीं होना चाहिए। पहला देखिए क्या है, फॉरेस्ट कंजर्वेशन। बिल्कुल हमारा इन्वायरमेंट जब भी हेल्थी होगा जब फॉरेस्ट होगा, और फॉरेस्ट यानी कि वन संरक्षण होना चाहिए। ठीक है, वाटर कंजर्वेशन भी होना चाहिए, पॉल्यूशन, इन्वायरमेंट में पानी, पेड़, सॉइल, ये सभी आ जाएगा, इसलिए यहाँ पे वाटर कंजर्वेशन भी सही है, सॉइल कंजर्वेशन भी सही है। लेकिन यहाँ पे बी ऑप्शन जो दिया है पॉलिटिकल कंजर्वेशन, ये कंटेंट नहीं है इन्वायरमेंटल स्टडी का, यानी कि राजनीतिक संरक्षण इन्वायरमेंटल स्टडी में नहीं होता है। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136, निम्नलिखित में से कौन सा नियम अधिगम के प्रयास व त्रुटि सिद्धांत से संबंधित नहीं है। पहला ऑप्शन है पुनर्बलन का नियम, दूसरा ऑप्शन है तत्परता का नियम, तीसरा ऑप्शन है अभ्यास का नियम और चौथा ऑप्शन है प्रभाव का नियम। तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम, ये तीनों ही मेन नियम थे। अधिगम के थॉर्नडाइक ने अधिगम के नियम दिए थे, मुख्य दिए थे जो वो तीन दिए थे और गौण पाँच दिए थे। तो मुख्य तीन में तत्परता का नियम भी आएगा, प्रभाव का नियम भी आएगा और अभ्यास का नियम भी आएगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन पुनर्बलन का नियम, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहे हैं कि कौन सा नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। अगला क्वेश्चन है question number 137, to prevent child labour in India in which the child labour act was pass. किस ईयर में चाइल्ड लेबर एक्ट पास हुआ था ये पूछ रहे हैं। तो 1986 में, ऑप्शन यहाँ पे तीसरा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 138, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है, 2011 में भी I think आया है और 2015 में बाल विवाह से रिलेटेड क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि भारत में लड़कियों व लड़कों के विवाह की न्यूनतम कानूनी आयु है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करते वक्त आप बस ध्यान ये रखिएगा कि सबसे पहले लड़कियां हैं, उसके बाद लड़के हैं। तो लड़कियों की है 18 वर्ष और लड़कों की है 21।
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। 2011 में जो पेपर आया था उसमें सबसे पहले लड़का दिया था और बाद में लड़की दिया था, इसलिए वहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हुआ था। इसमें ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा क्योंकि लड़कियों की 18 और लड़कों की 21 है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है question number 139, what is the name of textile city of Rajasthan. यहाँ पे पूछें कि वस्त्र नगरी का क्या नाम है राजस्थान की। पहला ऑप्शन है उदयपुर। ध्यान रखिएगा उदयपुर सिटी ऑफ लेक है, ठीक है, सिटी ऑफ लेक के नाम से मशहूर ये जो शहर है वो उदयपुर है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है। वस्त्र नगरी भीलवाड़ा, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। वस्त्र नगरी का नाम राजस्थान के जो शहर है भीलवाड़ा वो है वस्त्र नगरी। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है question number 140, what is the name of medicine commonly use to control the addiction of narcotic drugs, यानी कि नशीली दवाओं की लत को कंट्रोल करने के लिए कौन सी कॉमनली दवाई यूज की जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा pethidine, option D. 141, which of the following is is declared as 100% open defecation free ODF state. तो वो स्टेट है केरल, इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 142, राजस्थान के राज्यसभा सांसदों की कुल संख्या कितनी है? तो कुल संख्या है 10, ऑप्शन 1। अगला क्वेश्चन है question number 143, who discovered nylon. Nylon किसने डिस्कवर्ड किया था? आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन बी वालेस कैरोथर्स ने। अगला क्वेश्चन है question number 144, which of the following is not related to Rajasthan. कौन सा मेला राजस्थान में नहीं होता है? देखिए बेनेश्वर मेला भी राजस्थान में लगता है, खेजड़ली मेला भी राजस्थान में होता है, पुष्कर मेला भी, ये राजस्थान के अलग-अलग जगह पे ये तीनों ही मेले लगते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मघ मेला है, माघ मेला, ये राजस्थान में नहीं बल्कि पश्चिम बंगाल में लगता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम यात्री रेलगाड़ी की शुरुआत कब हुई थी? तो 1853 में हुई थी, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन कल्चर। ठीक है, पिसीकल्चर क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा पिसीकल्चर में मछलियों को पालते हैं, मछली पालन कहलाता है, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option B fish culture. Bee culture api यानी कि मधुमक्खी पालन, बी कल्चर एपीकल्चर अगर पूछा जाए तब आंसर होगा बी कल्चर। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं और मुर्गी पालन को पोल्ट्री कल्चर कहते हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मछली पालन।
अगला क्वेश्चन है question number 148, which of the following is a contagious रोग यानी कि संक्रामक रोग है। पहला ऑप्शन है डायबिटीज। डायबिटीज संक्रामक रोग नहीं होता है बल्कि असंक्रामक रोग है। हार्ट अटैक यानी कि हृदयघात ये भी नहीं होता है। उच्च रक्तचाप यानी कि हाइपरटेंशन ये भी नहीं होता है, लेकिन डिप्थीरिया होता है। तो इसलिए करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी डिप्थीरिया। कॉन्टीजियस और नॉन कॉन्टीजियस अगर आपको नहीं पता है तो कॉन्टीजियस रोग वो होते हैं जिन जैसे कि कोई भी व्यक्ति पेशेंट है, उसको कोई बीमारी है, अगर आप उसके टच में आएंगे तो आपको भी हो जाएगा, ठीक है। और नॉन कॉन्टीजियस वो रोग होते हैं किसी दूसरे के पास अगर आप बैठते हैं जिसको बीमारी है तो आप उसके पास बैठ रहे हैं, उसका झूठा खा रहे हैं तो आपको नहीं होगा। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 149, ये बोनस क्वेश्चन है इसलिए इसको स्किप करेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150, भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम कब आरंभ किया गया? 1995 में, इसलिए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।